अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ काले चने की चाट, थोड़ा सा मुंबई स्टाइल में, चटपटी सी, तीखी सी और थोड़े से डिफरेंट स्टाइल में हम इसको बनाएंगे। बड़े मज़े की लगती है, बिलीव मी गाइस, एक बार ज़रूर बना के देखिएगा इस तरह से। चलिए हम फटाफट से शुरू करते हैं अपनी शानदार सी रेसिपी को। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं काले चने एक कटोरी, और इसको हमें सात से आठ घंटे या फिर ओवरनाइट इसको ज़रूर हमें भिगो के रखना है। मैंने रात में इनको भिगो के रख दिया था और बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं इसको डायरेक्टली डाल रही हूँ प्रेशर कुकर के अंदर, और इसके अंदर ढाई से तीन इंच हमें पानी ऊपर रखना है बस। और अब मैं डालूँगी इसके अंदर दो पिंच सोडा, सिर्फ़ और सिर्फ एक या दो पिंच हमें डालना है, इससे ज़्यादा नहीं डालना है, वरना हमारे जो चने हैं उसका कलर और फ्लेवर दोनों चेंज हो जाते हैं। ये इसलिए डाला है ताकि बाद तक हमारे जो चने हैं वो सॉफ्ट बने रहते हैं। और अब मैंने डाला है इसके अंदर आधा चम्मच नमक, और बस अब हम इसके अंदर विज़िल लगाना है। दो से तीन विज़िल आने पर मैंने दस पंद्रह मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे छोड़ दिया था। और अब मैं मसाले तैयार कर रही हूँ। मैंने आधा स्पून लिया है भुना कुटा ज़ीरा, आधा स्पून लिया है रेगुलर लाल मिर्च जो हम घर में यूज़ करते हैं वो ली है। और बिल्कुल सॉफ्ट हमें चनों को गलाना है। देखिए तो बिल्कुल सिम, मैंने जो फ्लेम है सिम कर दिया था। और ये है हाफ़ स्पून पिसा हुआ धनिया, हाफ़ स्पून लिया है चाट का मसाला, थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक हमने बॉईल करते हुए काफ़ी डाला है तो इसमें कम जाएगा। दो चुटकी मैंने यहाँ पर ली है हल्दी, थोड़ा सा कलर लाने के लिए। और एक चम्मच पूरा भर के डालना है हमें इसमें आमचूर पाउडर, यानी मैंगो पाउडर, पिसी हुई खटाई जिसको बोलते हैं। पानी में घोल के हमें इसको बस रख देना है ताकि ये सारे मसाले थोड़े सॉफ्ट हो जाएं, फूल जाएं। और हम इसको जब सूखे पाउडर एकदम से डालते हैं तो वो जल जाते हैं, तो पानी में भिगोने का बस यही पर्पस है। अब मैं इसको स्ट्रेनर पे डाल के रख दूँगी। देखिए चने हमारे कितने अच्छे सॉफ्ट हुए हैं। अब हमें इसको स्ट्रेनर पे इसी तरह से रखना है ताकि इसका पानी सूख जाए। और मैंने लिया है दो से तीन स्पून यहाँ पर सरसों का तेल, और एक छोटा सा चम्मच मैंने डाला है इसके अंदर हींग। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा जाता है। अच्छा, यहाँ पर ध्यान रखने वाली चीज़ ये है कि हमें अपनी फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है यहाँ पर, क्योंकि हींग अगर जल जाए तो उसका जो फ्लेवर है बहुत कड़वा सा आता है। अब यहाँ पर मैंने एक आलू लिया है, क्यूब्स में कट किया है और इसको डाल दिया है। ज़ीरा हमारा जलना नहीं चाहिए, इसलिए फ्लेम को यहाँ पर लो रखना है। और ज़ीरे और हींग का जो फ्लेवर है हमारे आलू के अंदर बड़ा मज़े का आता है। इस तरह से अगर आप एक बार फ्राई करेंगे, करके देखिएगा, बड़ा मज़े के लगते हैं आलू भी। तो बस एक से दो मिनट के लिए मैं इनके साथ इसको फ्राई करूँगी। और उसके बाद बस हमने जो मसाले अभी भिगो के रखे थे पानी के अंदर वो डाल देने हैं।
इनको हमें बस जब तक फ्राई करना है, भूनना है, जब तक कि इसका ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। बार बार पानी डालने वगैरह की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। बस एक से दो मिनट लगेंगे और उसके बाद मैं इसके अंदर डालूँगी एक टमाटर। बारीक बारीक मैंने चॉप किया है और थोड़ा सा बचा लूँगी बाद बाद में डालने के लिए। और इसको भी हमें गलाना नहीं है, सिर्फ ए, कुछ सेकंड के लिए, पंद्रह बीस सेकंड के लिए मैंने इसको इसके साथ चलाया था। हल्का सा सॉफ्ट हो जाए और इसका फ्लेवर जो है हमारे मसाले और आलू के साथ आ जाए, बस इतना मैंने इसको पकाया था। और बस अपने जो चने हमने बॉईल किए थे उसके अंदर इस मसाले को डाल देना है और अच्छे से मिक्स करेंगे हम इसको। और बड़ा मज़े का मसाला ये बनता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत अच्छे से मिक्स करना है और हमारी जो चाट है लगभग तैयार होने वाली है। और अब मैं डालूँगी इसके अंदर, मैंने कट किया है एक खीरा, थोड़ा सा हरा धनिया, एक प्याज और थोड़ा सा मैंने जो टमाटर बचाया था और आधा नींबू जाएगा। देखिए खट्टा आप अपने हिसाब से कीजिएगा कितना आपको पसंद है। और बस इसके अंदर मिक्स कर देना है और बहुत मज़े की चटपटी सी डिफरेंट से टेस्ट वाली हमारी मुंबई स्टाइल में ये चाट बन के रेडी है। एक बार बिलीव मी गाइस, आप बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत मज़ा आएगा आपको। रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा हमारी इस रेसिपी को। कमेंट में बताइएगा कि हमारी जो ये रेसिपी आपको कैसी लगी है, आपके चने की चाट कैसी बनी है, ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगता है। अब हमें दीजिए इजाज़त, दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।